आज की वीडियो में आपको मैं दो वेस्टेज चीज़, एक ही सीख वाली झाड़ू, दूसरा इस तरह के जो अंडे के कवर होते हैं, इसका इस्तेमाल करना बताऊंगी। इस तरह के वेस्टेज चीज़ को ना फेंक करके हम इसका यूज़ कर सकते हैं अच्छी तरह से। तो देखिए ये सीख वाली झाड़ू होती है, मारते मारते छोटी हो जाती है, पतली हो जाती है और निकलने लग जाते हैं एक एक करके, और इसको हम लोग फेंक देते हैं। तो आज मैं इसका बहुत ही अच्छी तरह से इस्तेमाल करने वाली हूँ, नहीं फेंकूंगी। तो आप लोग भी इस वीडियो को देखने के बाद में इसको बिल्कुल भी ना फेंकें, ठीक है। तो अपने आप लोगों ने भी इसको ना फेंक करके इस्तेमाल करना है। तो देखिए इसका मैं किस तरह से इस्तेमाल करूँगी। पहले तो मैं इसको जो कटर है, कटर से मैं इसको कट कर रही हूँ। इसको हाथ से तोड़ भी सकते हैं, लेकिन इसका पार्ट इतना नुकीला होता है ना आगे का कि हाथ में चुभने का डर होता है, तो इसलिए कटर से काट रही हूँ मैं। और कई लोग बोलते हैं कि झाड़ू को काटना नहीं चाहिए, तो झाड़ू को फेंकना भी तो ठीक नहीं होता है। तो फेंकने से कुछ नहीं मिलेगा, वो भी फेंकेंगे कूड़े में जाएगा, इधर उधर गंद में जाएगा। तो अगर हम लोग झाड़ू मारने के बाद में ये जब यूज़ लायक नहीं होता है तो हम लोग इसको यूज़फुल भी बना करके अपने इस्तेमाल के लिए कर सकते हैं। तो आम के आम और गुठलियों के दाम वाला काम हो जाएगा। देखिए मैंने सारा तोड़ लिया है और ख़राब भी नहीं होगा, ये अच्छी तरह से ही इस्तेमाल होगा। एंड तक इसका जो पार्ट है पूरा ख़राब होने के बाद भी ये यूज़ होगा। तो देखिए मैंने सारा कलेक्ट कर लिया है इसको अच्छी तरह से, और अब मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ इसको इस गमले में। देख सकते हैं गमले के नीचे बहुत सारे ड्रेनेज होल है, तो मैं उस ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए इसको इस्तेमाल करूँगी। आप लोग समझ गए होंगे गमले को देख करके। तो देखिए अभी आप बिल्कुल बने रहिए वीडियो में, स्किप भी मत करिए और ना ही वीडियो छोड़ बंद करके जाइए, क्योंकि अभी आगे अभी मैं आपको और भी अच्छा इसका आगे बताऊंगी कि क्या करना है। तो देखिए झाड़ू का तो लोग जो क्रिएटिव करने वाले हैं बहुत ही अच्छी तरह से डेकोरेशन डेकोरेशन पार्ट में भी यूज़ करते हैं। यूज़ हो, जो यूज़लेस होने के बाद में तो मैंने इस तरह से इसका इस्तेमाल कर लिया है ड्रेनेज होल के लिए। देखिए अब ऊपर से मिट्टी वगैरह पड़ेगा तो इसमें ये सड़ेगा गलेगा, इससे प्लांट को न्यूट्रिशन भी मिलेगा। दूसरा इस तरह जो अंडे के ट्रे हैं इसको भी फेंक देते हैं, तो इसको भी ना फेंक करके इसको भी कैसे इस्तेमाल करना है मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए मैं इसको कर रही हूँ छोटे-छोटे टुकड़े में। इसको छोटे टुकड़े ना भी करें, इसको साबुत भी हम लोग अपने garden में यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छी तरह से कंपोस्ट बनाया जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। एक कागज़ की लुगदी है, इसमें प्लांट्स के लिए बहुत न्यूट्रिशन मिलता है। अगर सड़ जाएगा गल जाएगा ये पूरा कंपोस्टिंग में। तो मैं इसको छोटे-छोटे टुकड़े करके ना इसकी जो कंपोस्टिंग वाला काम है उस तरह से यूज़ करूँगी, लेकिन मैं इसको कंपोस्ट भी नहीं बनाऊँगी। मैं इसको इसके ऊपर ही डालूँगी, गमले के ऊपर में। देखिए, उसी जो झाड़ू के नीचे तिली डाली है, ऊपर से मैंने इसको डाल दिया है। तो चाहे तो मिट्टी के कम मिट्टी इस्तेमाल और ज़्यादा इनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, मेरा गमला इतना भर चुका है, तो इसके ऊपर से मिट्टी डालूँगी। मिट्टी में थोड़ा सा ये भूसा है उसको भी डाल दे रही हूँ और थोड़ा और मिट्टी डाल करके बाद में कोई सा भी प्लांट इसको ल, इसमें लगा दूँगी। तो बिल्कुल ही अच्छी तरह से पानी पड़ते रहेगा, नीचे से सड़ता रहेगा, प्लांट्स को न्यूट्रिशन मिलेगा। और ये जो pot है फ्रेंड्स, बहुत ही हल्का बना है, लाइट वेटेड बना है बिल्कुल। और जो झाड़ू की तीली है ना, इसको और भी बारीक कर करके ना इसको मिट्टी में मिक्स करके भी आप डाल सकते हैं, कंपोस्ट भी बना सकते हैं, किसी भी तरह से garden में यूज़ कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट भी करें और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लें। धन्यवाद।